गोड़ मॉर्निंग फ्रेंड्स कैसे हो आप लोग वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे हार्दिक स्वागत हैं कैसे हो आप लोग दोस्तों आज हम लेंस से जो परतिविम निर्मान की विदी हैं इसके बारे में पढ़ेंगे और सबसे इंपोर्टेंट जो उत्तर लेंस से परतिविम निर्मान के स्परकार से होता है इसके बारे में हम मेन फोकस रखेंगे और अगली वीडियो में हम आउतर लेंस के बारे में कैसे परतिविम निर्मान के बारे में पढ़ेंगे तो दोस्त वीडियो में आप बने रही है तो चलिए दोस्तों शुरुवात करते हैं तो लेंज से परतिविम निर्मान के बात करते हैं परतिविम का मतलब इमेज होती है दोस्तों एक बीम होती है जिसको वस्तु बोलते है और एक परतिविम होती है जो लेंज से हम इमेज को निर्मान कर रखा हुआ है कि आपने मुख्य फोकस पर रखा हुआ है कि दूरी पर रखा हुआ है इस बात पर निर्बर करता है कि आपने आपका जो परतिविंबे वो किस जगह पर बनेगा तो लेंस के हमने नियम पड़े हुए है किस परकार से लेंस जो परकाश के किड़ने होती है वो किस परकार से लेंस से गुजरती है और किस तरफ मुड़ती है जो जैसे कि अगर मुख्यक्ष के समानतर आ रही है तो अब वरतन के पश्चात वो मुख्यक फोकस में मिलेगी में नियम पड़े थे तो मैं लिंक आपका नीचे दे दूंगा फिर आप अपने इसाब से उसको देख लीजेगा अब हम उत्तर लेंस से प्रतिविम निर्माण की बात करते हैं तो अलग-अलग इस्तियों में हम बिंब को रखेंगे और देखेंगे किस प्रकार से बिंब का निर्माण होता है अब पहले केस कंसिडर करते हैं जिब बिंब अनंत पर होता है तो अनंत पर हो कही सारी किरने आती है कुछ समांतर किरने आती है कुछ आड़ी-ड़ी किरने आती है तो हम केवल बिंब से आने वाली समांतर किरनों के बारे में बात करेंगे तो बिंब से आ लुकस पर आके मिल जाएगी तो जो अगर वस्तु अनंत पर पढ़ी है तो जिबिम बनेगा उसका अकार बिंदुवत होगा और वो उल्टा बनेगा और वास्तुविक बनेगा वास्तुविक का मतलब यह होता है दोस्तों कि उसको हम किसी भी परदे पर ले सकते हैं यानि किस केमाल में से भी पर बात करते हैं चलिए दूसरा कैस है कि दिविक सीमेद दूरी पर तो यानि अनंत पर नहीं हो माल लीजिए कि जो बिंब वह टू एफ वन जो प्रकड़ता के अंदर होता है लैंस का उसके और अनंत के बीच में हो जी आशु वकरता के अदर और अनंत के बीच में होुँ, तो हम 2 किर्णे लेंगे ये जो समानतर आपतित होती है और एक परकाशे के अधर से गुजट्रने मुक्याक्ष के समानतर आए गी वो तो लेंस ke दूसरी तरफ वाले फोकस से उके गुजरेगी और जो परकाशिय के अंदर से उके गुजरेगी वो भीना अपवर्तित होए होए सीधि निकल जाएगी तो जो आपका परतिविम बनेगा वह एफटू और टू-एफटू के बीच में बनेगा और परतिविम का जो आकार होगा वो बिम के आकार से और आपका जो पर्तिविम बनेगा वो उल्टा बिम उल्टा बनेगा और वास्तिक बनेगा तो इसका मतलब इसको बिम पर्दे पे ले सकते हैं तो इस परकार से दो किर्णों के साइता से आसानी से आप पर्तिविम निर्मान बना सकते हैं तो जो यहां पर पड़ती बिंब बन रहा है वो F2 और 2F2 के बीच में बन रहा है तो यहां पर हमने दो किरने लिए एक तो मुख्यक्ष के समांतर आपतित हो रही है दूसरी परकाशिय के अंदर से गुजर रही है तो जो किरन प्रकाशी के अंदर से होकर गुजर रही है वो किरन बीना विचलित होए आगे चली गई लेकिन जो मुख्यक्ष के समानतर किरन आपतित हो रही है वो आप अपवर्तित होने के प्रश्चात मुख्य के फोकस से होकर गुजर रही है और यह जो दोनों किरने हैं य और इसको हम पर्दे पर ले सकते हैं इसलिए वास्तविक है तो इस परकार से यह F2 और 2F2 के बीच ही बनता है तो अब चलिए आगे बढ़ते हैं अब जो हमारे पास थीसरा केस है कि जब बिम्ब जो है 2F1 पर हो मतलब वकरता जो पकरता के अंदर है लेंस का उस पर हम रख द यह F2 से गुज़रेगी इन दोनों को जब मिलाएंगे तो ये दोनों के लिज्टने जाकर एक बिंदू पर मिलेगी और वह बिंदू होगा ii, यह दूसरा वकरता के अंदर है तो एक वेसे हम लेंस के पास में आरहे हैं वैसे विशे जयो पर्तिभीम वह वह बिछा रहा है और अगला केस कंसीड हुआ करते हैं जब बीम्ब तू इस की बीच में मात 10 ुर फवान के बीच में तो जो परतिभीम बनेगा देख पारे हैं कि वह वह तू अनंत के बीशे मनेगा यानि परतिविम और दूर अट गया अभी परतिविम उल्टा है वास्त दिखे इसका हम परदे पे ले सकते हैं और जो परतिविम मना है जो A-B-B- की लंबाई जो जो की A-B है उससे जज्यादा होगी तो यहां पर हम देख यहां पर हम देख रहे हैं कि जो परतिविम से ले रहे हैं यूचिक सकते हैं तो इन दो केसेस में हम क्या देख रहे हैं कि जैसे हम Lens के और मुढ रहे हैं वैसे वैसे पलती भी a भी जैजि़ दूर अगर नौट करने लाइक है और आसानी से हम पलती विर्मान को सीख सकते तो जदा थर जो प्र्तिविम वो हमारे पास में कैसे बन रहे हैं अगर मुख्य फोकस पर हैं तो आपके जो प्रतिवीम बनेगा वह वास्तविक बनेगा यह इसको परदे पर ले सकते हैं उल्टा बनेगा और बहुत ही बड़ा बनेगा क्योंकि यह दो समांतर केड़ने हैं यह अननत पर जाके मिलेगी इसलिए बहुत ही बड़ा आपका अग हमारे पास जो इमेज बनेगी बहुत ही बड़ी बनेगी उल्टी बनेगी और वास्तिक बनेगी अगला केस कंसिडर करते हैं अगर बिंब को हम मुख्य फोकस एफ-वन और प्रकाशिक अंदर के बीच में रख दें तो जो दो प्रवर्तित होने के परश्यत आगे ईख दूरी बढ़ते जा रही है और जो प्रकाशिक के अंदर से वकर बुजर रही है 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 वह दोनों केड़ने एक दूसरे से आगैए देखे आप दूरी बढ़ते जा रहिए और भी बढ़ती जा रही है कि इसका मुख्यEr जा इसका म Namaskその बटर मुयं बेंगी तो प स्टेम तो परतित भी नहीं नहीन है। क्योंकि यह कहीं पर भी नहीं भी नहीन भीakah नहीं बनेगी तो आद Bir यह था और दूसरी चीज है कि यह जो परतिवी अगर आम पीछे की तरफ बढ़ानें दोनों किंड्ड एक लूती हैं सुझाइबविध को तो है अदर की दाफ मिलती है पर्तिभीम मनता है, वो 2F1 और अननत के बीच में बनता है तो इस तरीक से हमने तारे केस कंसिडर करें एक केस में आभास्य-पर्तिभीम बन रहा है जब हम तो मुख्य-फोकास, और पाकी अंदर के बीच में रख रहे हैं, वीम को उसमें जो दूर की वस्त्वे होती हैं वो हमको बहुत ही छोटी दिकाई देती हैं इसे प्रकार से कही सारे चश्मों भी बुद्ता लेंस का परियोग होता है तो यह कही सारे उपियोग है जो प्रैक्टिकल लाइफ में उपियोग आते हैं तो दोस्तों यह वीडियो कैसा को कोई जानकारी मिल सकें और आपको बहुत बहुत शुक्त काम ना है कि हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि आपको काफी वीडियोज प्रोवाइट करे जाएं टाइमले प्रोवाइट करे जाएं तो आप अपने कमेंट कमेंट बॉक्स में आगे कमेंट कर सकते हैं आपको कोई प्रवावलम होतों, तो thank you very much, next video में मिलते हैं.